कल ही हमने देखा कि जो सेतु है उसका नाम वीर सावरकर सेतु अब रख दिया गया। वीर सावरकर को लेकर एक अलग तरीके की Maharashtra में फीलिंग्स हैं, जज्बात हैं यहाँ पर। राहुल गांधी जब यहाँ आते हैं तो वो वीर सावरकर के बारे में उनको माफी वीर कह देते हैं और शिवसेना उद्धव गुट अभी भी उनके साथ है। आपको लगता है कि यही वो वजह रही जो विचारधारा की लड़ाई एक आपके और शिवसेना उद्धव गुट के बीच में थी, वो सामने आई थी?
जी जी बिल्कुल। देखिए, पहली बात तो है कि राहुल गांधी न इतिहास जानते हैं न इतिहास से उनका कोई पाला पड़ा है। मैं तो राहुल गांधी जी को इतनी सलाह दूंगा कि जिस अंडमान की काल कोठरी में बारह साल सावरकर जी ने निकाले, एक रात वहां रहकर दिखा दे, एक रात। और जिस प्रकार से वो जिए वहां, जिस प्रकार का संघर्ष हुआ, ऐसा संघर्ष वो कभी अपने सपने में भी नहीं सोच सकते। इसलिए राहुल गांधी जैसे सोने का चम्मच मुंह में लेकर पैदा हुए युवराज, ये कभी इस संघर्ष को समझ नहीं सकते। इसलिए यहाँ आकर इस प्रकार की बातें वो जो करते हैं, मुझे ऐसा लगता है कि उनको इस इन चीज़ों की कोई गंभीरता भी नहीं है और कोई समझ भी नहीं है। मुझे आश्चर्य इस बात का लगता है कि इसी प्रकार की बात कॉंग्रेस के एक नेता ने जब की थी तो बाला साहब ठाकरे जी ने स्वयं अपने हाथ से जूता उसके पोस्टर को मारा था। सावरकर जी पर जब इसी प्रकार का तंज कसा गया था मणिशंकर अय्यर को, और अब उनके बेटे जिस दिन राहुल गांधी यहां आकर सावरकर जी को गाली देते हैं, उसी दिन शाम को आदित्य ठाकरे उनके रैली में सम्मिलित होते हैं, उनके गले से गले मिलते हैं और फिर बाहर आकर दो दिन बाद स्टेटमेंट उद्धव जी देते हैं कि नहीं नहीं, हम सावरकर का अपमान नहीं सहन करेंगे। अरे नहीं सहन करेंगे, रोज हो ही रहा है, आपके चलते से हो रहा है, रोज आपके सामने वो बोले जा रहे हैं। तो देखिए, अभी इनके लिए हिंदुत्व जो है ये केवल भाषणों में बोलने के लिए बचा है, क्योंकि अब तो शिवसेना की हालत ऐसी हो गई है कि ये भी अपीजमेंट की पॉलिटिक्स में लग गई है। अभी देखिए, मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के लोग, ये जिस समय मोदी जी ने चर्चा शुरू की समान नागरिक कानून की, कॉमन सिविल कोड की, अखिलेश जी को पहले मिलने नहीं गए, लालू जी के बेटे को मिलने नहीं गए, वो सबसे पहले मिलने आए उद्धव ठाकरे जी को, क्योंकि अभी सबको ये लगता है कि सूडो सेक्युलर्स का मसीहा उद्धव ठाकरे है, क्योंकि आजकल शिवसेना उर्दू में कैलेंडर छापती है और उसमें पहले हिंदू हृदय सम्राट शिवसेना प्रमुख बाला साहब ठाकरे लिखा जाता था, अब जनाब बाला साहब ठाकरे लिखा जाता है। तो ये सारी चीजें बिल्कुल स्पष्टता से दिखाई पड़ रही है। उन्होंने विचार छोड़ दिया है, मुझे कोई अपेक्षा नहीं है, ऐसे ही राहुल गांधी अपमान करते रहेंगे और उनके साथ ये अपना कारोबार चलाते रहेंगे।